नमस्कार जी मैं मन्जू आज नमंबर की 29 तारिक है और जो मैंने सीड्स आपके सामने ग्रो की थे बैनिडियम के तो अपने गार्डन के ही मैंने वो चुने हुए थे और सीड्स क्लेक्ट करने पर भी मेरा वीडियो आप सर्च कर सकते हैं तो जो पोध है वो हमारी प्लांट करने हैं तो यह आप देख सकते हैं और इसके फूल जो ब्राइट इतने खुबसूरत लगते हैं और जब गमला भरा हुआ लगता है तो आप पुराने मेरे वीडियो सर्च कर सकते हैं जो दस किल्लो आटे वाला बैग होता है उसमें आप चार-पांच इसके पोध पोध हो गई है मेरे त्यार हो गई है तो मैं चार-पांच पोधे जो है मैं राइस बैग में तो नहीं लगा रही हूं नहीं अटे वाले बैग में लगा रही हूं तो जो कैट फूड आता है तीन किलो बाला बैग तो जो मुझे मिल जाए जो मेरे पास अभी मिट्टी मैंन बना दी है रख दिया है तो मैं उसी में ही ग्रो कर दूंगी तो मैं चार पुद्धे उसमें लगाना पसंद करूंगी क्योंकि जब हम ये पुद्ध त्यार की गई हो और रूर्स जो हम खींच के निकालनी पड़ती है तो फिर कई वारी कई सारे जो पुद्ध है हमारी चल भी नहीं पाती को यद्ध पुद्ध मर भी जाता है तो अगर तीन पुद्धे उसमें चल पड़े तो बढ़िया है तो आप मेरे पुराने वीडियो इसके सर्च कर सकते हैं तो एक पुद्ध में मैंने एक पुद्ध पी रखा था तो नैचरली जब हम जैदा अच्छी दस बारा इंची पुद्ध में एक पुद्धा लगाते हैं तो खूब अच्छी खुद्ध मिलती है खूब गना और खूब अच्छे फूल देता है वाट मैंने एक्सपेरिमेंट के तोर पे जो अट्टा बैग होता है दस किलो बाला तो उसमें मैंने चार-पांच पुद्ध लगाए थे तो उसमें जैदा फूल आये थे चालिस हूल एकठे के लिए थे और जो एक पूट में लगा था तो उसमें थोड़े कम फूल थे तो इसलिए तब से मैं सोचती हूँ कि अगर जैदा ही पूद्ध थोड़ा बड़े साइज का पूट है तो उसमें हम इसके जैदा भी लगा सकते हैं तो Usko मैंने अच्छे से घिल्ला कर लए है तो यह देख रहे हैं गिल्ली मिटी देख रहे है और नीचे से बिलकुल एसे पकड़णा है इसको ऐसे पकड़णा है यह यहां से ओर धीर यह से उपर को खिंचना है और मिटी मारी गिल्ली ही होनी चाहिए तांकि रूर्स को खिंचते हुए कोई नुकसान ना हो तो इसली आ जाएं तो इस तरह से तो मैं चार पुद्धे ये निकाल लेती हूँ और थोड़ा बीच से भी निकालती हूँ कोई-कोई तांकि बाकियों को फिर खुराक मिल सके और बाकि भी हो सके तो इसमें जो बच जाएंगे वो भी हमारे उसमें फूल तो एंगे फिर जैदा खुराक ना होने से फूलों का साइज जो है बड़ा ही चोटा रह जाता है और पुद्धा भी जैदा हेल्दी नहीं होता है इसलिए हम बैग में लगाएंगे इसको तो मैं दो और पु को मेरे जो है मेए घर में तो उसके लिए फूट आता है बड़ा जो की लिए लिए तेन किलु बाला बैग है तो इसमें ऑज्वित इसमाल कर लेती हूं तो इसमें मैं 4 फूद्धे लगाना पसंद करूँंगी आप हो सकता है कि चारो जल पड़ें तो भी ठीक है और बस ऐसे ही लगाना है ये गड़ा करके इस तरह से और रूट इसकी बड़ी नाजुक है बस इस तरह से उपर ही हवा में करके तांकि गड़े तक ये पहुंचाए और ऐसे मिट्टी दे देनी है और चाया बली जगे में इसको हमने रखना है तो इसी तरह से ये बाकी भी लगाती हूँ फिर मैं आपको दिखाती हूँ तो ये मैंने लगा दिये हैं और मैं ऐसे उंगली से इस तरह से ये दवा दूँगी तांकि ये दूर से थोड़ी रूट भी ना इसकी तुटे और ये पुद्धा हमारा अच्छे से चल पड़े और थोड़ा असा पानी हम हलका सा और दे देंगे बैसे तो हमने खूब सारा डाल दिया और नीचे निच्चुड भी आया और इसे च्चाया वाली जगे में अब रखना है तो च्चाया वाली जगे में रखे इस पर कोई नेट का टुकडा भी दे सकते हैं और शाम के टाइम जब सूरज नहीं होगा तो उठा सकते हैं तो अभी दिवार के पास हम रख देते हैं ये जो डाइमोर फतिकाप के सामने मैंने ट्रांस्प्लांट की हैं तो अब ये चल पड़े हैं अब मैं कोई नहीं कबर नहीं कर रही हूँ बाल्ती से पर रखा अभी भी मैंने ये च्चाया वाली जगे में इस पर नेट दिया हूँ था तो ये चल पड़े हैं अब थोड़ी सी धूप इसमें सुबह के आई है तो अब धीरे धीरे जब अच्छे से ये ऐसे ही रहेंगे मुर्चायेंगे नी तो फिर मैं धीरे धीरे धूप का टाइम बढ़ाऊंगी और जब लगेगा मुझे कोई फर्क नी पड़ रहा तो फिर मैं इन्हें जो है फुल सनलाइट में रख सकती हैं बड़े फ्लांट्स के पास तो जैसे मैंने ये लगा दी हैं तो ये नेट का टुकड़ा भी ऐसे मैं दे सकती हूँ इस पे और शाम के टाइम याद से आपने जो है नेट का टुकड़ा वो हटा लेना है ऐसा निकी बना रहे और फिर मॉइस्चर बहुत जैदा बना रहे मिट्टी में मिट्टी गिली रहे तो रूर्स जो है गल जाएं और पुद्दा आपका सड़ जाएं तो मिट्टी को जो है हवा मिलनी भी जरूरी होती है और बहुत जैदा चाया वाली जगे में नहीं रखना है जैसे कमरे बगारा में हाँ सीडी में जो दरवाज़ा होता है न चट के साथ तो दरवाज़ी के अंदर रख सकते हैं बीना ढखे रख सकते हैं और फिर शाम के टाइम बाहर निकाल दें तो बस हमें ये ख्याल रखना है कि सिदी धूप से से बचाना जब ट्रांस्प्लांट किया हो तो बड़ा ये शोक में चला जाता है और नाजुक जैसा पुद्द होता है अब ये लूड़क जाएंगे अगर तेज धूप पड़ेगी तो फिर ये मर जाएंगे हमारे ये जो आप स्वीट एलसम देख रहे हैं तो ये एक महिन चार पांच दिन में ये खिलना शुरू हो गया है और दो महिने में ये पूरे बास्केट भर जाएगी ये पूरे जो है दिर दिर ये फ्लार्स बनते हैं फिर गुच्छे में आते हैं तो इसे अभी वियाप ऐसे घने घने गरो कर सकते हैं तो मैंने अभी थोड़े और गरो करने हैं तो मैं एक चीज से बड़ी परशान हो गई हूँ जहां कही मिटी मैं कुछ लगाती हूँ पानी डालती हूँ तो पिटूनिया के धेर सारे पुद्दे जो है अपने आप ही निकलाते हैं जैसे ये टब मैंने खाली किया था भरा था कि इसमें कुछ लगाऊंगी तो छोटा सा गमला एक मैंने इदे रख दिया था कि टॉम शरारत न करें पानी दियो जहां-जहां-पानी पर घेर सारे ये पटूनिया निकला है तो मेरा उखाडने का मन मीनी कर रहा है फिर मैं सूच रही हूँ कि उखाड के कहीं इने किसी और पोट में लगाती हूँ देखती हूँ 2-4 दिन में इसलिए मैं गहती हूँ कि जो जिनके सीर्स जो है बहुत जल्दी खिलना शुरू हो जाते हैं तो उनके सीर्स ये सोच के आप कुछ एक डाल सकते हैं हो जाएं तो भी ठीक है नहीं होंगे तो भी ठीक है तो बस यही सब करना है तो आज मुझे दिम के चार प्लांटों भी ट्रांसप्लांट कर ही दिये हैं